अगर आपके वीडियो दिख रही है जिनके बारे में हम बात करना चाहते हैं मुझे अभी कल लाइफ सेशन में पता लगा है कि चाइना से एक फ्राइट जैनुरी चार के आसपास लैंड कर सकती है थाइलेंड में हाना कि अगर आप न्यूस में देखेंगे तो बेसिकली जैनुरी आठ से चाइना बेसिकली रिओकोन हो रहा है अभी क्या है कि चाइना को सामने रखते में क्या त्यारियां चल रही है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहते हूं इस वीडियो में रिस्टिक्शन जो हैं अभी तक रिवाइस नहीं है अंटल फर्दर नोटिस ठीक है कोई भी इस्टिक्शन फॉर्णर के लिए ट्रैवलर्स के लिए नहीं है सिर्फ हम बात करें पहले चाइनीज टूरिस्ट की अभी तक जैन्वरी 24 के आसपास स्वरी डिसेंबर 24 के आसपास तीन हजार से भी कम कैसिस अभी तक आये हैं थाइलन में स्क्रीन पर भी आप देख सकते हैं तो पब्लिक हेल्थ मिनिस्ट्री स्पोर्ट्स टूरिजम से जोड़े जो लोग हैं एस्सेशिएशन जितने भी उनकी एक मीटिंग है जनुरी पांच को और कोई अडिशनल मेशर्स उन्होंने अप्लाई करने हैं चाइनीज टूरिस्ट के लिए यह ओवरल इन जनरल सब लोगों के लिए तो वह पांच है कि मैं अभी चाइनीज टूरिस्ट की बात करने जा रहा हूं पॉइंक्स के अंदर कोवेड नाइटीन की कोई स्क्रीनिंग इन पैसेंजर्स की चाइनीज टूरिस्ट की नहीं की जाएगी हाली में जनुरी पांच से पहले जितने भी लोग पहुंचते हैं इनके सिफ व् पर इनके एरपोर्ट पे रैंडम सैंपलिंग की जा सकती है ठीक है हाले कि अभी यह स्क्रीनिंग ही नहीं करेंगे तो सैंपल कहनों देना है बट फिर भी जो मीटिंग के अंदर एक्स्पेक्टेड है हो यह कि इनकी रैंडम सैंपलिंग की जाएगी और मॉस्ट लाइकली इनकी पांच तक स्क्रीनिंग होगी और आटी पीसिया टेस्ट कराना है दो डोसे इनको लगी होनी चाहिए और हेल्थ इन्शोरंस से नहीं कैरी करनी पड़ेगी अब यह तो रही चाइना की बात हम क्यों इस चीज सिच्वेशन को एसेस कर रहे हैं इस वक्त वक्त हमें यह देखना है कि जनल टूरिस्ट के लिए अपार्ट फ्रॉम चाइनीज टूरिस्ट चाहिए इंडियन होगे और होगे मलेशन होगे वेस्टनर्स होगे क्या उनके लिए कोई रिस्टिक्शन हो सकती है यहां कोई चीज उन पर लगाई जा सकती है कि पीसी टेस्ट कराना इंशोरोंस लेनी है वैक्सिन की सर्टिफेक्र दिखाने पड़ेंगे यह हमें बाद ने पता लागेगा ठीक है इस वीडियो को ताके मैं आपको एक सिच्वेशन बता दो कि इस वहां पर क्या चल रही है क्या डिवलप्मेंट हो रही है तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि कुछ रिवीजिन आएं लेकिन वो इन जनरल सब के लिए आते हैं यह सिफ चैनीज टूरिस के लिए आते हैं जो हैं वो मैंने आपको बता दी है तो देखना ही है जो रिवीजिंस हैं वो जनरल टूरिस के लिए आ रही है यह चैनीज टूरिस के लिए उससे पहले कुछ भी कहना प्रडिक्ट करना बहुत मुश्किल है तो जैसे हमें पता लगेगा हम इन्फॉर्म कर देंगे आपको बाक मेडिकल इंशूरंस आपको दिखानी नहीं पड़ती अब लेकिन आप मेडिकल इंशूरंस लेकर जाएंगे आइम शूर जरूर करना उसके जितने भी लिंक्स हैं हमने लाइफ सेशन में भी शेयर किया सबके साथ बात किये उनके बारे में तो वह अगर में इंडियन की बा वीज ओन राइवल आपने लेना है वो बात अलग है स्टिकर वीजा ले तो स्टिकर वीजा औरिजनल पास्पोर्ट के साथ होना चाहिए छे मंत की वैलेडिटी आपके पास्पोर्ट की होनी चाहिए तो यहीं है कुछ मुश्किल नहीं है थालन जाना कोई ऐसा कोई मेजर सुन नहीं है कोई ऐसे पैने कोली बात नहीं है अगर कुछ चेंजिस हुए सभी इंटरनाशनल ट्रावलर्स के लिए वहम इंफॉर्म करेंगे जल्दी से जल्दी आपको लेकिन चाइना की सिच्वेशन करते में मैं आइडिया लगाने कुशिश कर रहा हूं कि लोगों के लोगों के लिए क्या रिस्रिक्शन हो सकती है तो आपके साथ शेर किया है और गाइस एक और इंपॉर्टन रप्डेट आप लोगों के लिए जो लोग थाइलेंड से अब ट्राजिट करेंगे ठीक हैं बैंकोक से आप ट्राजिट करते हैं किसी और प्रोविंस से करते हैं तो उसकेस के अंदर जो ट्राजिट पैसेंजर्स हैं उन्हें भी अर्टी पीसी ये टेस्ट रिपोर्ट दिखाना पड़ेगा और उसे अप्लोड करना पड़ेगा एरसुधा पॉर्टल पे और ये अप्डेटेट लेटेस्ट न्यूस है जो मैं आपके साथ इस वीडियो म मैं आड कर रहा हूँ एक तो मैं तो मैं आपके साथ अशार एशा है आँ ये ये रानी अ स्पेशल ओफर उंटिल जनुर्वरी सेविट आइस जिए आपके ये थार्ट गटेट अधा ये वीडियो थाजन थाइपार्ट आपके तो आपके साथ भीस अनुर्ट पैस्ट एक आपको हॉस्पिटल एक क्लीनिक बताया है प्राइविट हॉस्पिटल है जो की पताया के अंदर है इस नियर सीफूद मार्केट नकलुका करके हैं जो चेक इडाओ बिकाओ अंदिल लास्त यर दे वर दूएंग पीजिए टेस्ट फॉर जस्ट फिफीन थाइबाट वालाइड और देन कुछ और रसोसे हैं विच आपको इस वीडियो के डिस्रिप्शन नमिल जागा सारी इंशूरस पॉलिस के लिंक दुबारा दे रहा हूं सारी इंशूरस पॉलिसी के लिंक और जितने भी पीजिए टेस्ट क्लिक के लिंक और रसोसे हैं वह आपको इस वीडियो के डिस्रिप्शन में मिलने जा रहे हैं वालाइट तो यही परफस था इस वीडियो को करने का जस्ट तो गिव यू अप्विक रिविशन आफ एवर तो कोई यह तो नहीं है के आप आज कल में लग जाएगा थरस्डे को मीटिंग होगी फ्राइडे से इंप्लिमेंट होगी चीज़े तो एक्सपेक्ट वहां पे है ठीक है ना चीज़े एकस्पेक्ट्टे होनी वहां पे हैं तो कहा कुछ नहीं जा सकता अभी जब तक हमें नहीं पता लगता, so we have to observe for Thursday's meeting, only then we shall be able to tell you something, ठीक है न, तो अभी आप normally travel करे, so if you're planning to travel anytime between 5th of January or 6th of January, it's better to get in touch with your airlines directly, उन्हें क्या orders मेले हैं, ठीक है न, हम आपको बता दे, ये होगा वोगा, एरलाइन के न, अभी तो जो होती हमें, हमें तो orders नहीं मेले, so I don't want that to happen, तो इसे अच्छा ही है कि आप airlines को directly contact कर लें, उस दुरान, in the meantime, we will keep a track of it, okay, और जितनी जल्दी पता लगेगा, उतनी जल्दी आप लोगों के साथ शेर कर दी जाएगी चीज़, कि ये होने जा रहा है, और एक तो अन ओफिशल वीडियो होती है, तो एन एक उफिशल वीडियो मैं ना हो, और कोई major होंगी भी नहीं, क्योंकि nobody is interested to getting into this COVID business anymore, कोई भी country is interested नहीं है, ये सिर्फ एक panic create हो गया है, क्योंकि China reopening आपको पता है कि सामने है हमारे, तो that's all guys, इस वीडियो को छोटा ही रखूंगा आज, अपना ध्यान रखें, happy new year to all of you once again, विस वीडियो को लाइक करते झाल